पूर्ण नहीं अब पूर्व सीम कहला है ये दियूरप्पा वहाँ देखिए आप आप पूर्बं इवर्व सीम कहला है सुचर झापक, ये दियूर को वहाँन वहाँ देखिए आपी सिद्दान Safari दो जापक, ममनननननननननननननननन Show Can भницंब सुचर धूर्व सीम कहला है सुचर झाली चछियूर्व जाई आता नाशनला एंथम हो रहा था अभी विदान सौधा में हाला कि आप देख रहे थे कॉंगर्स के लेताओं के खुशी इतनी कि वो अटेंशन मुद्रा में साफ तोर पर नज़र नहीं आए उनकी 113 सीटे होती तो वो कैसे तखदीर और सूरत बदल कर रख देते करनाटका की और इस पूरे मसले पर बाचीट करने के लिए प्रसाद बोसे कर हमारे साथ जुड़ गया उनका रुख करता है प्रसाद इस वक्की बड़ी खबर है जो खबर दर्शकों को जी नियूज ने बहुत पहले बता दी थी जो सूत्रों ने जानकारी दी थी वो सही साबित हुई बिल्कुल रुबिकार राजनितिक सत्रंच का खेल चल रहा था लेकिन जो फाइनल है वो टी ट्विंटी की तरह ही देखने को मिला है इस वक्त मैं राज़भवन के बिल्कुल सामने हूँ एक बार फिर जो फोकस है वो करनाटका के राज़वन सक्षित हो गया है मैं आपको दिखाना चाहूंगा सेकुरिटी फोर्सेज जो है पूरी तरह से यहां पर घेरा बंदिक कर रहे हैं और यह बताय जा रहा है कि कुछी देर में जो पूर्व मुख्य मंत्री है यहां पर आएंगे और अपना इस्तिफा यहां पर सौंपेंगे तो फिर एक बार फिर जो है करनाटका के गवर्नर के अंदर बॉल है मैं आमिद प्रकाश करू करी उनके पस और डीटेल्स आ रही है आमिद प्रकाश आप बताईए आप तो विदान सौधा के बिलकुल बाहर मौजूद है रुबिका रुबिका एक एमोशनल स्पीच के बाद ये फ्रेम देखिए सीधा ये फ्रेम इस फ्रेम पे नजर रखनी चाहिए इसी कैमरे फ्रेम में जो आपको तस्वीरे दिख रही है यदुरपा आप पूर मुख्यमंत्री हो जाएंगे कुछ देर में और उसके बाद व पूर्बिका हम आपको दिखा रहे हैं जैपाल के पास कुछ इंफरमिशन भी है जैपाल अंदर थे जैपाल जैसे की समझा जा रहा था जैसे की पहले ही लग रहा था कि ये दुरुपा वो विश्वास अब उनके अंदर में नहीं रहा कि वो विश्वास मस्त आसिल कर प्रशन से दिया है जिसमें उन्होंने कहा कि इस प्रदेश ने उन्हें बहुत बहुत का रिश भीच हमारे साथ रुपिका बीके हरी प्रसाथ सीनियर कॉंग्रेस लीडर इस वक्त हमारे साथ हैं खुशी का मौका है उनके लिए क्या कहेंगे इस्तिफा देके जा रहे हैं यदुरपा भी जी इस्तिफा देना है औरेंद्र मोधी इस्तिफा देना है प्रजा तंत्र को और सम्मीदान को थोड़ने का काम करते हैं कोई पत्पे बैटने का लायक नहीं है यह लोग लेकिन सुबह से जो हलचल चल रही थी क्या लास्ट मिनिट ऐसा हुआ और अपसे त संक्या बल था संक्या बल के उपर इस्तिफा देना पड़ा रही के हरी प्रसाद जी उन्होंने अपने भाशन में जिक्र किया जेडी एस और कॉंग्रेस के गड़बंदन का अन्होली गड़बंदन उन्होंने कहा कि यह आज समवेदानिक जिस तरीके से जोड़तोड किया और अब सरकार जो बनने जा रही है इसको भी लोग भौमत नहीं दिया है अतंत्र विदान सबाद चुनाया है लोगों ने इसके मतलब समिश्चर सरकार के लिए इधर लोगों ने ओड़ दिया है इसके मताबिक हम लोग जेडिये लाइक माइंड़ कॉंग्रेस और जेडिय है उसको बुला के छपत दिलाना चाहिए मुकिमत क्या उम्मीद कर रहे हैं आप कॉंग्रेस खेमे में खुशी शुरू हो जाएगी कुछ दिर बाद से पूरा देश में और दुनिया में खुशी है यह नरेंद्र मोदी का नाटक इदर नहीं चला कर नाटक में आप सबसे आखिर में एक बात बताईए क्या अब जो तै हो रहा है आपको उम्मीद है जब गवर्नर साब बुलाएंगे तो वैसी स्तिती में क्या उमीद कर रहे हैं आप यह स्तीफा जब यदुरपा जी स्वापेंगे उसके कितनी दिर दिन बाद आपको लगता है और कोई ट्रिक न सब्सक्राइब को लेके वो लोग भी नाराज थे कि भाई पहले जिस कैनेड़ेट को हमने हराया आज उसके साथ मिलके सब्सक्राइब बना रहे हैं अब क्या तो उन्होंने का नहीं चलेगा यहां करनाटक में किसी तरह करनाटक क्या खुशी शुरू हो गई है कॉंग्रेस के केमे में तो उन्होंने का कि इस बात की जानकारी हमें पहले से ही थी कुछ और जानकारी आपको मिल रही हैं हमें जल्दी बताइए इससे पहले कि पीछे का फ्रेम आप रुपिका उस पे भी नजर हमें रखनी होगी किसी भी पल या दुरब्बा वहां से आ सकते हैं विक्टरी जीत जीत का साइन बना के उधर से इधर जाते हुए दिख रहे थे आप देखिए आज जो असंबली में हुआ है ये दिखाता है कि बीजेपी का जो सत्ता का लालच है उस पर विजय हुई है डेमोकरिसी की प्रजाप्रभुत्व की सत्ता का लालच बीजेपी को इतना था कि ये डुरबपा जी के पास नंबर नहीं थे गाउर्नर साब को सेटिंग करके वो पीछे के दर्वाजे से हुकूमत बना कर जो लोगों के पास नंबर ज्यादा है जिनको जनता ने नंबर ज्यादा दिये हैं उनको सत्ता से दूर रखने की साजी शुईती बीजेपी की द्वारा गाउर्नर अमिट शाह और नरंदर कर दो करने गी जिन लोगों को नंबर ज्यादा है जो जंता दिल और कॉंग्रेस का उनकी सरकार बनेगी नंबर ज्यादा है ना अकेले अकले तो नहीं है ने बिलके ही होता है ठीक है आमे तम आपके पास आएंगे रिजवान बैंगलूरूस MLC हैं जो कॉंगरोस की तरफ से प्रसाद बोसेकर मौजूद है हमारे साथ बीजेपी दफतर से वहां करनाटक में क्योंकि चैपजे देखिए प्रेस कांफरेंस होने वाली है अब इस पूरे के पूरे मिजॉरिटी हासल ना करने की बात को कहीं न कहीं एंकैश करने की बीजेपी पूरी कोशिश करेगी और इसलिए चैपजे प्रेस कांफरेंस सारे मैमान यहां पर बनेवें क्विकली उनसे हमें इस पर रियक्शन ले लेते हैं शैजाद जैसे मैंने आपको बताया था मैंने मिमान सा जी जपती मैंने कहा था कि एर इडियरापा जी रेजिग्नेशन दे सकते क्योंके Narendra Modi जी का उनको एक मैसेज एक तरीके से आया था कि हम लोग हर तरीके के हथकंडे अपना के नैतिक हार के दम पर एक जीत नहीं लेना चाहते हैं और मुझे लगता है जो लोग सत्ता जहर है ये बात 2013 में कह रहे थे आज जब सत्ता सच में नहीं मिली तो किस तरीकी से पीछे चोड़ रहे हैं तो जानकारी दे रहे हैं प्रसाद बताईए यह देखिए यह पूर्व मुक्यमंत्री का अपना इस्तिफा देने अभी अंदर पहुंचे है अच्छा वो पहुंच चुके हैं राजबवन के अंदर मौजूद है पहुंच चुके हैं रेजिगनेशन देने वाले हैं तैसीन पुनावाला जहर तो भगवान शिव को भी पीना पड़ा और यह पीना को जला चीज ने लेकिन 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 जो मैंने आपको कहा था कि जो में पहले दिन से एंबी पार्टल आज जो नाम लेगे मैं आपको क्वैली का रेजिगनेशन हो रहा है मुझे जुटला जुट मुझे बताया कि मैं जूट कह रहा हूँ जुम्ले देने की जिनकी आदत है वो जुम्ले देते देश को देश ने आज मैंडेट दी अगर ज्यादा बगत होता प्रिसाद आप ये बता रहे हैं कि इस्तीफा सोपने के लिए इंफाक पहुच चुके वहां अंदर है ना राजभवन में ये दियूरप्पा बिलकुल जो गाड़ियों का काफी लागा है कम से कम दस गाड़ियां अंदर गए और ये जानकर ही हमको यहां के जो कर्मी बता रहें कि अंदर पूर मुक्खे मंतरी बिये सीदुरप्पा का ही काफीला था और यहां इस्तीफा देने वहां पे पहुंच चाए क्योंके तोर पर यहां पर आके उनको रिजिनेशन देना ही था आमिद भी हमारे साथ एनिश्चिदा भी हमारे साथ जुड़ गई है आमिद आपके पास भी कुछ जानखरी आ रही है अपडेट है एक अपडेट रुबिका इस वक्ती अपडेट यह है कि ऐसे सूत्रों से खबर आ रह सब दोनों को किसी भी तरह को कोई चांस नहीं लेना चाहते हैं वो जानते हैं कि इसमें जितनी भी देर वो करेंगे उसमें फिर कहीं जोड़तों की राजियोती शुरू हो सकती है ऐसे लिए जरूरी है कि जल्से जल्द वह सपत कर लें और अब राजिपाल के पास भी दू कुछ देर बाद राजिपाल के पास पहुंच जाएं और ऐसी ख़बर आ रही है दुबारा दोरा रहा हूं दर्शुकों के लिए कल शपत हो सकती है जेडियेस और कॉंग्रेस की जो ठीक है बीजेपी के बीजेपी के बीएस येजुरॉप्पा और शोबा करंद ले जो हैं अनंत कुमार के साथ माराजबवन में मौजूद है वहां पहुंच चुके हैं इधर ममताब एनरजी फॉरन ट्वीट करती हैं लिखती है डिमॉक्रिसी विंस किंग्रेचुलेशन करनाटका किंग्रेचुलेशन देवे गोड़ा जी कुमार अस्वामन जी कॉंग्रेस अन अ कम हल चल देखने मिलती थी लेकिन जैसे ही अधरुपा की सरकार ग्री है हम आपको दिखाना चाहेंगे कि कॉंग्रेस दफ्तर में इस वक्त हल चल बढ़ गई है जो तमाम यहां जो प्रवक्ता हैं कॉंग्रेस के वो आने शुरू हो गए हैं वो बात करने लगे हैं और यह बार बार बात कही जा रही है कि पहले से ही कॉंग्रेस यह जानती थी कि उनके पास नंबर से हैं उनके पास आखड़ा है बहुमत हैं सरकार बना सकते हैं तो अभी थोड़े देर में यहां प्रेस कांफरेंस होने वाली है और कॉंग्रेस इस बात को लेकर कि दुबारा बात इस्तिफाद है आज प्रवक्ताओं की ओड वहां पर लगनी शुरू हो गई है कॉंग्रस दफ्तर की बात मनी शुक्ला बता रहे हैं आमेद प्रकाश का दुबारा रुक करते देखिए वो विदान सभा के बार मौझूद है एक-एक करके मलसी उनसे एक-एक करके मले जो हैं कर रहे हैं उनसे उनको सभट आहीरों से मुलाकात कर रहे हैं उनसे अपने बयान वह शेर कर रहे हैं इसलिए उनके पास बार-बार जाना जरूरी है आमेद जल्दी शो hasn't believed in आना यह नहीं इतरी संभावना है कि यहदबरपा भी जाके वहां स्टेफ़ा देंगैं लिए उन्होंने एक कदम उठाया फ्लो टेस्टिक से ठीक पहले जब उन्होंने अपना त्याग पत्र त्यार किया और वो एक बहुत ही भावनपूर भाशन दे करके अपना त्याग पत्र राजपाल को सौपने चले गया है। प्रूपिका सीनियर कॉंग्रेस लीडर उन्हें रियाक्शन लेन दरूए अभी अभी निकले हैं जीत हुई है पहली प्रतिक्रिया यह बड़ी खुशी की बात है कि करनाटका में हम बेज़ेपे को रोक पाए इते दिनों से उनकी इतनी कोशिश रही कि गवर्नर ने ऐसा रोल निभाया कि 15 दिन का वक्त दे दिया सुप्रीम कोट का हम सलूट करते हैं कि सुप्रीम कोट ने हमको न्याय दिया 24 गंठे का वक्त दे दिया और 24 गंठे में हमारे पास बहुमत थी यह डियूरपा जी के पास कोई दूसरा चाला नहीं था वह सफा करके आप वह राजभौन गए इस सफादे नहीं कोंग्रेस और जेडियेस का गडबंधन सरकार बन रही है कई जगहों पर कंग्रेस और जे टेकत्व मुख्यमंत्री के पाद लोगों तक जाना जरूरी है नहीं किए इसके बाद रोगों से पुछेंगे जो लोगा पास जाएंगे लोग खुछोंगे पहले जो लोग चाहते प做 it is जिन्होंने वोट किए कॉंगरेस को कि जेडियेेस को को ऑनाफिया कॉंग्रेस